हाई दोस्तों मैं आपका दोस्त संतोस पाल हमारी यूटूब चैनल में आपका स्वागत है ये नीव लेन पचपंसर जिसका विभूल अंडी काम काम करेंगे इसको क्राउन बड़ी भी बोलते हैं इसका विभूल अंडी खराब हो गया है जो ये श्टार पिन लगता है उसका सीट कॉट चुका है तो आपको हम घूमा के दूसरे साइट का भी दिखाने की कोशिश करेंगे तो आपने ये देख सकते हैं कि आप ये कैसे इसका बड़ी कॉट चुका है तो चलिए आपको हम घूमा के दिखाते हैं तो ये देख सकते हैं आप इस साइट का तो और ज्यादा कॉट गया है तो हमने आपको दिखाया कि बड़ी ये कैसे कटा हुगा है तो चलिए इसको अब हम खोल लेते हैं और इसका लॉक भी तूट गया है जो पीन को लॉक करके रखता है इसको खोल के फिर हम आपको दिखाते हैं कि कैसे क्या कटा है तो ये एकसल होजिंग को हम खोल लेंगे दुने तरफ का तो ये एकसल खोलने का वीडियो आपको हम नहीं दिखाएंगे अगर आप ये एकसल होजिंग खुलने का वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर पहले से ही निव होलेन का ब्रेक फीटिंग का वीडियो है वो वीडियो जाके देख सकते हैं तो हमने दोनों तरफ का नट डिला कर लिया है अब एक एक नट मत सिफ बाकी है अब उसको हम नीचे उतार लेते हैं फिर आपको दिखाते हैं तो हमने एकसल होजिंग को नीचे उतार लिया है अब उसके बाद ये डिस वेगरा ब्रेक सब निकाल लेंगे यहां से तेरा नमर का नट खोल लेंगे और ये पीन सब निकाल लेंगे ये तेरा नमर का नट यहां से सबसे पहले ये नट खोल लेंगे और प्लिट निकालने के बाद सतरा के गोटी से लॉक नट को शतरा नमर नट को खोल लेंगे अब इसके बाद डीस हमारा निकल जाएगा तो अब ये रावनिंग का बोल्ट से भी खुल लेंगे ये crown और जेस्टिंग प्लेट है तो ये crown और जेस्टिंग प्लेट में ही हमारा crown का बैरिंग का इसमें color लगा हुआ है हम इसी प्लेट से crown में play और चेक कर सकते हैं और ये ही से अर्जेस्ट कर सकते हैं और दूसरे साइट का भी हम खुल लेंगे तो हमारा सभी खुल चुका है अब चलिए इसको अब हम प्लेट को निकाल लेंगे प्लेट को निकाल लेंगे तो हमारा बेवल अंडी निकल जाएगा दुन तरफ का हमने प्लेट निकाल लिया है अब हमारा क्राउन बोडी आ जाएगा बाहर क्राउन को अब खोल लेंगे क्राउन बोडी से यह सबी रावनिंग का बोल्ड खोल के क्राउन को हम खोल लेंगे हमने यह सबी नट खोल लिया है यह सबी नट खोलने के बाद हमारा यह क्राउन निकल जाएगा बाहर यह हमारा क्राउन निकल गया अब उपर वाला प्लेट को हम निकल लेंगे यह हमारा उपर वाला प्लेट भी आ गया है अबी और इसमें एक सिम लगता है और यह बड़ा वाला गेर है तो बड़ा वाला गेर हमारा ठीक है उसके बाद यह पीन छोटा वाला निकल लेंगे निकल क्या लेंगे यह पहले ही निकल चुका है और देख सकते हैं आप यह कैसे कट चुका है स्रिफ्ट नट के वज़ा से रुका हुआ था नहीं तो गिर जाता और यह सिम्स भी कट गया है यह पॉलिस पे चलता है यह पॉलिस इसका सब खराब हो गया है और यह अंदर से देख सकते हैं इस्टार गयर कैसे कटा हुआ है यह यह यहाँ पे भी पॉलिस पे यह चलता है यह हमारा दूसरा छोटा वाला पीन यह भी निकल गया है अच्पना अब उसके बाद यह हम star gear को निकाल लेंगे और scrim निकाल लेंगे उसके बाद बड़े वाले पीन को निकाल लेंगे ये भी अंदर से देख सकते हैं आप कैसे कठा हुआ है अब बड़े वाला पीन को ठोक के निकाल लेंगे हम तो हमारा बड़ा वाला पिन भी निकल चुका है आप ऐसे ही ट्रेक्टर रिपेरिंग के वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि हम ऐसे ही ट्रेक्टर रिपेरिंग के वीडियो बनाते रहते हैं और बेल आइकन को भी All पे सिलेक्ट कर लें कि जब भी हम वीडियो बनाएं तो आप लोगों के पास सबसे पहले पहुँचे हमारा बड़ा वाला पीन निकल गया और यह Star Gear 4 हमने निकाल लिया और उसका Sims भी निकाल लिया हमने अब यह देख सकते हैं आपकी यह पीन कैसे कटा हुआ है कितना ज़्यादा कट गया है यह Star Gear का पीन है वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दे अब आपको हम बड़ी दिखाने की कोशिस करेंगे कि बड़ी कैसे कटा हुआ है यह देख सकते हैं अंदर से भी जहां पर हमारा Star Gear चलता है वो भी कट चुका है और यह पीन का साज तो कटी गया है तो दोस्तों यह हमारे बन भी जाता है लेकिन इसको हम नयाई चेंज करेंगे हम इसको बनवाएंगे नहीं इसको नयाई चेंज करेंगे लगता है तो यह हमारा बेरिंग निकल चुका है यह जो पीन आप देख रहे हैं यह गयर में जाके उसके स्वराग में लगता है तो यह इंटरलोक हमारा लगता है तो यह हमारा सभी इतना समान खराब है इसका यह Star Gear और एक बड़ा वाला पीन दो छोटे वाला पीन और सीम्स और हमारा यह बेबुल अंडी इतना समान हमें चींज करना पड़ेगा तो हमने यह सवरा समन मंगा लिया है हमारा सारा समन आ गया है तो इसमें पूरा समन आ जाता है यह Star Gear और पीन सीम्स सब इसी में लॉक बेगारा सब इसी में होता है तो हम सबको साइट करके आपको बेबुल अंडी दिखाते हैं कि निया वाला कैसे है और हमारा पुराना वाला कैसे कितना कटा हुआ था वीडियो आपने अगर यहां तक देख लिया है तो मैं उमीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो अगर पसंद आया है तो हमारे चैनल को सस्क्राइब कर ले और बेल आइकन को अल पे सेलेट कर ले कि जब भी हम वीडियो बनाएं तो आपको नोटिफिकेशन मिले आप हमारा वीडियो देख सकें तो यह आप देख सकते हैं कि हंडी कितना अच्छा इसका पॉल है मतलब सुराग इसका थोड़ा भी नहीं कटा हुआ है तो निया में कुछ ऐसे ही होता है हमारा वेवुलंडे तो आपको हमने अच्छा उसका विखाया कि अंदर से भी कितना कटा हुआ था जो की पॉलीसी पर चलने वाला चीज है दोस्तों हमने उसको बनवां के वैसे सी डाल देते तो कुछ दिन तो चलता लेकिन नया जैसे नहीं चलता तो यह customer के ऊपर है customer से बात करके आप कर सकते हैं या customer जैसे बोलें वैसे आप काम कर सकते हैं बनवाने के लिए बोले तो बनवा सकते हैं नहीं तो नहीं डाल सकते हैं तो कुछ सीम हमारा ऐसी नीचे लगता है तो इस पर हम lubricant करके फिर लगाएंगे हमने आपको दिखा करने के लिए इसी मुँआ पर रखा है श्रीफ और हमारा इंटर लॉक इसी में लगता है तो चली इसमें ओल लगा लेते हैं ओल लगा के फिर आपको हम फिटिंग का वीडियो दिखाते हैं तो दोस्तो हम कोशिस में रहते हैं कि हम काम अच्छा ही करें तो ओरिजिनल ही एस्पेर पार्ट यूज़ करें original spare party उज़ करने से हमें result अच्छा मिलता है और long time तक चलता है बाकी तो पैसा खर्चा करना तो customer के उपर है तो हमने एक gear fit कर लिया है अब उसके बाद star gear का वासर में हम oil लगा लेंगे और उसके बाद star gear को रख लेंगे हमने दोनों star gear का sim में oil लगा के और star gear दोनों रख लेते हैं फिर उसके बाद सबसे पहले हम बड़ा वाला पीन लगाएंगे तो ये पीन में भी बड़े वाले पीन में भी हम अच्छे से oil लगा लेंगे कि हमारा पीन अच्छे से बैठ जाए तो ये जो आप सुराग देख रहे हैं hole इसमें छोटा वाला लगेगा ना कि ये बड़ा वाला बड़ा वाला जो छोटा वाला पीन होता है बड़े वाले पीन को वही छोटा वाला पीन लग कर देता है और छोटे वाले को हम quarter pin लगा के लग करेंगे तो इसलिए दोस्तों तो जिसमें सुराग है उसमें छोटा वाला लगेगा बीना सुराग वाले में बड़ा वाला पीन लगेगा तो हमारा बड़ा वाला पीन अच्छे से बैठ गया है हमने बड़े वाले पीन को लगा लिया है ये सबी सिम्स में ओयल लगा के हम फिट कर लेते हैं ये दोनों हमने स्टार गेर डाल लिया और उसके बाद ये पिन डालेंगे हम ये स्वराग से स्वराग मिला लेंगे कि हमें क्वाटर पिन लगाने में प्रशानी न हो अब उसके बाद ये भी हम दूसरे साइट का भी उसका स्वराग मिला लेंगे ये स्वराग मिला के यहीं पिर हमारा क्वाटर पिन लगता है जिसे हम अपने देशिवासा में क्वाट पिन बोलते हैं तो हमारा ये स्टार गियर चारो कम्प्लीट फिटिंग हो चुका है अब इसके बाद हम लॉक लगाएंगे इसमें कट पिन ये गियर कुछ इस पे ही चलता है तो पहले हम लॉक कर लेंगे फिर गियर रखके प्लेट को टाइट करेंगे ये कट पिन यहाँ पे हम ठोक लेंगे पिन को लॉक कर लेंगे तो ये पिन कुछ इतने यहाँ पे बैठता है तो उपर से हम इसको इसमें फिटिंग कर लेंगे तो उपर से हम फिटिंग कर लेते हैं इसको तो एक हमारा ये फीट हो चुका है इसी तरह से हम साइट का भी दोनों फीट कर लेंगे ये हमारा दोनों साइट हमारा कॉट पीन लग चुका है हमारा अश्टार गयार कम्प्लिट फीटिंग हो चुका है विबुल हंडी में अब इसके बाद हम बड़ा वाला गयार रख लेंगे सिम्स में ओईल लगा के तो ये दोस्तो अगर ये सिम मोटा पतला भी आता है तो अब अपने हिसाब से इसमें सिम लगा लेंगे कि आपको कितना चाहिए इसमें ना हमारा ज्यादा गयार टाइट होना चाहिए ना ज्यादा लूज होना चाहिए और सुराग से सुराग उल से होल मिला के प्लिट को हम बैठा लेंगे तो हमारा प्लिट बैठ चुका है तो हम गीर को घुमाए के चिक कर लेंगे कि ये हमारा न ज्यादा टाइट होना चाहिए न ज्यादा लूज होना चाहिए आप क्राउन को फिट कर लेंगे बौड़ी में और फिट करने के बाद ये नट्स अभी हम टाइट कर लेंगे इसका और भी टेक्टर रिपेरिंग के वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के आल पे सेलेक्ट कर लीजिए क्योंकि हमें सही टेक्टर रिपेरिंग के वीडियो ने ने टॉपिक पे बनाते रहते हैं सबी नट टाइट करने के बाद हम इसको फिर डिफेरेंशल लॉजिंग में इसको फिटिंग करेंगे उसका इंटर लॉक का कॉलर लगा के यह सबी राणिंग का बॉल्ट टाइट कर लेते हैं अब उसके बाद हम इंटर लॉक का कॉलर लगा लेंगे यह हमारा नीचे जब जाएगा तो हमारा इंट्र लॉक लग जाएगा यह इंट्र लॉक हमने बैठा लिया है और उसके बाद आप बेरिंग हम फिटिंग कर लेंगे तो हमारा बेरिंग फिटिंग हो चुका है अब डिफिरेंशल लॉजिंग में हम क्राउन पिनियन को फिटिंग कर लेंगे क्राउन बड़ी को अब लिवर की मदद से इसको उपर उठा के हम दोनों साइट का प्लेट टाइट कर लेंगे तो हमने लिवर से उठा लिया है और फ्रॉक में इंटरलोक वाला कालर लग गया है उसके बाद ये दोनों पिलेट हम इधर से टाइट कर लेंगे तो ये जो हमारा छोटा वाला पतला वाला जो ये आप देख रहे हैं जहांपे हमारा इस्टिल पिलेट लगता है ये पीछे की तरफ रहेगा दोनों का तो हमारा ये पिलेट पैट चुका है अब इसका अनुट टाइट कर लेंगे ये सबी नुट टाइट करने के बाद दूसरे साइट का भी हम फिटिंग कर लेंगे तो ये पतला वाला आप भाग देख रहे हैं जहांपे हमारा इस्टिल पिलेट लगता है ये भी इसका पीछे की तरफ रहेगा दोस्तो हमने इस वीडियो में कैसे क्राउन बर्डी जो बेबो लंडी हम उसको बोलते हैं कैसे फिट करते हैं इस वीडियो में हमने आपको दिखाया तो हमारा ये कंपलेट फिटिंग हो चुका है तो आप ये देख सकते हैं कि ये सब complete fitting हमने कर लिया है तो इसका पले अगर हो तो आप अपने हिसाब से चेक करते हैं दोनों plate से adjusting कर सकते हैं तो अब हमारा complete fitting हो चुका है अब हम इसका break housing चड़ा लेंगे अगर break housing का वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं अगर आपने subscribe नहीं किया है तो subscribe जरूर कर लें